बड़ी सिस्टर का अपने छोटी सिस्टर के फियांसे के साथ अफेर हो जाता है ये दोनों एक दुसरे से बहुत प्यार करने लगे थे और एक दुसरे को छोड़ने के लिए रेडी नहीं थे अगर इन्होंने अपने अफेर को कंटिन्यू किया तो बहुत लोगों को हर्ट करेंगे अब आगे क्या होगा ये एन अफेर ये 1998 की कोरियन मूवी के एक्सप्लेशन में हम जानेंगे अगर आपको वीडियो चलगता है तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट जरूर कर दीजेगा अब बिना किसी देरी के एक्सप्लेशन स्टार्ट करते हैं मूवी स्टार्ट होती है और हम अमारे दो मेन गारेक्टर को एरपोर्ट पर देखते हैं लेडी का नाम था सुहून और आदमी का नाम था हूँ एक्च्वल में दोनों जीहून को ही लेने के लिए आये हुए थे पर एक दुसरे को पहचानते नहीं थे जीहून ने सुहून की सिस्टर थी और वू की फियांसे इन्होंने बहुत वेट किया पर जीहून पहुची ही नहीं बाद में सुहून को कॉल करकर दो स्वारी कहती है उसने का मुझे और कुछ काम आ गया एक मन मुझे और लगेगा उसके पास आज एक गुर्णियूस थी उससे कहती है कि मैं एंगेश्ट हो चुकी हूँ सुहून को भी यह सुनकर बहुत अच्छा लगा उसका जो फियांसे है यह सुहून जहां रहती वही रहता है मतलब सियोल में यह न्यूँ सुहून ने अपने फादर को बता है फादर जरा वरीड करते हैं कि लड़का कैसा होगा क्या उनके बेटी का अच्छा से खयाल रखेगा वो थोड़े से डर रहे थे वो भी यही चाहते थे कि जल से जल उनकी बेटी की शादी हो जाए तो यह सब बात वो एक्सेप्ट कर देते है जीहून लोटने के बाद तुरण शादी करने वाली थी हम सुयून के घर पर देखते है उसका एक बेटा और एक हस्बन है रात में सोते होग सुयून ने अपने हस्बन से कहा कीचन के वायरिंग खराब हो चुकी है पर हस्बन इस बारे में भूल चुका था यह सिन रिप्रेजन करता है कि बहुत दिनों से हस्बन वाफ में प्रॉलम चल रहे है पर उसके हस्बन ने इस बात को नूटी से नहीं किया अगली दिन सुयून का बेटा ट्रिप पर जा रहा था तो उसने उसे छोड़ दिया आज सुयून वू से मिलने वाली थी जीून का फियांस है यह मिलकर शादी के बारे में डिसकस करने वाली थे यह दोनों मिले और इनकी बातों से हमें पता चलता है कि वो 14 एर से USA में था अब वो कंस्ट्रक्शन का काम करता है पिसे फाइनांशली तो बहुत ही स्टेबल है उसने सुयून से कहा कि तुम बहुत ही यंग लगती हो तुम्हें बेटा है कोई भी बोल नहीं सकता सुयून ने इस पर सिर्फ हस देया सुयून वो से कहती है कि शादी के बाद तुम्हें घर की जरुवत पड़ेगी तो इसी वज़े से अलग-अलग प्लेसेज पर जाकर एक घर ढूडने वाले थे आजरा सुयून के हस्बंड की ऑफिस के पार्टी थी इसमें वो भी आई पर यहाँ और उसका हस्बंड सिर्फ अपने कलिक से बिजनेस की बाते करता है उसे बहुत ही अकेला मैसुस होता है इसके बाद नहीं सिन्वम देखते हैं वो के फादर और सुयून के फादर ने भी शादी के लिए बात कर ली थी अगली दिन वो और सुयून एक घर टूरने के लिए मिले एक एजर ने उनने घर दिखाया पर यह बहुत ही कंजस्टेट था इन्हें पसंद नहीं आता यह अगली दिन घर टूरने का फिर से ट्राय करने वाले थे सुयून को लगता है कि सबर्ब में सिटी के बाहर बहुत अच्छा घर मिल सकता है तो यही घरे देखने के लिए आए घर के सामने एक बहुत ही ब्यूटिफुल सा लेक था जो वो इनको बहुत पसना आता है इसके बाद यह लेक के बास पॉक कर रहे थे सुयून वो उनसे बुछती है कि एक अलग कंट्री में आनब तुमें कैसा लगता है वो कहता कि मैं स्लोली स्लोली एड्जेस कह रहा हूँ उसने सुयून से बूछा क्या तुम कभी भी कही बाहर नहीं गई सुयून कहती कि मेरा रूटिन बहुत ही फिक्स्ट है मेरा हस्बर्ण मेरा बेटा इनमें मेरा पुरा दिन चला जाता है वो ने कहा कि लाफ में बहुत सारे चेंजेस आते रहते हैं क्या पता दस साल में तुम एड्वेंचरस बन जाओगी अलग-अलग प्लेसेज घुमने लग जाओगी फिर सोयून ने वू को घर पर छोड़ा वू से कहता है क्या तुम अंदर कॉफी टी के लिए आना चाती हो पस सोयून उसे मना करकर चली जाती है अगली दिन वू के फादर के कहने पर इने और एक घर देखने के लिए जाना था वू को एक घर पसंद नहाथा पर उसके फादर ने औरेड़ ये पाई कर लिया है वो सुयून से कहता है मेरे फादर हमेशा मेरी लाइफ को कंट्रोल करते है मेरा एक ब्रदर भी था उसकी डेथ के बाद वो मुझ पर बहुत ज़्यादा कंसेंटरेट करते है और मेरी पूरी लाइफ को कंट्रोल करना चाहते है उसे उस लास्ट घर का लेख बहुत ज़्यादा पसंद आया था तो सियून कहती है अगर हम लेख के बास नहीं जा सकते है तो लेख को तो यहाँ ले आ सकते है वो फिर एक स्टूडियो में गई और एक बड़ा सा लेख का फोटो लेकर उसे गिव्ट दे देती है कहती है मेरा तुम्हारे ले एक वेडिंग प्रेसेंट इसके बाद इस दोनों लंच के लिए आये वो अपने बच्पन के बारे में बता रहा था जब वो प्राजिल में रहता था वो कहता है मेरे घर के सामने सीख के तरह एक बहुत ही बड़ा सा लेख था वहाँ के मेरे फ्रेंज के साथ हम हमेशा सौकर खेलते थे खेलते खेलते लेख के वासे में सो जाता था वहाँ पर रहना एक बहुत ही ब्यूटिफुल एक्स्पिरियंस था वागा सन्राइस संसे इस सब चीज़े बहुत जादा ब्यूटिफुल थी सुयून को इस सब सुनना बहुत ही अच्छा लग रहा था कहती है कभी-कभी आपको कोई चीज़े बहुत ही फिमिलियर लगती है शायद हो अंजान हो नेकसिन में सुयून अपने हजबन को कपड़ी देने के लिए उसके आई हुई थी उसका हजबन को एक प्रोजेक्ट पर काम करना है तो आज कर घर नहीं आ पाता फिर से हम वू और सुयून को घर की शॉपिंग करता देखते है अब इन दोनों में अच्छी फ्रेंड्शिप हो गई थी शाम में घुम्ते घुम्ते ये एक ठिटर के पास आया वू तिकेट लेने के लिए किया तब इस सुयून को उसके सिस्टर का कॉल आता है बात करने के बाद सुयून को गिल्टी लगा कि वू के साथ कर कह रही है वू तिकेट लेकर वापस आया पर सुयून को यहां से जाना था आज रात वू सुयून से फिसे चाय के लिए पुछता है तो सुयून उसके साथ अंदर आके बाहर बारिश आ रही थी और खिड़के से व्यू देख रहे थे जो बहुती ब्यूटीफुल लग रहा था उस सुयून से बुछता है कि तुम क्या सोच रही हो सुयून कहती है कि तुमने मुझे ब्राजिल के बारें बताय था ये व्यू देखकर मुझे ब्राजिल किया दा रही है अब सुयून जब घर जा रही थी तो वू ने उसे किस कर लिया अगली दिन से उसे इग्नोर करने लग गई थी तो वू डारेक्ली सुयून से हस्बंड से मिलकर आता है आज रादे सब मिलकर डिनर करने वाले थे डिनर के बग वू ने सुयून के हस्बंड से पूछा तुम दोनों कैसे मिले थे हस्बंड कहता है सुयून को देखते ही मुझे प्यार हो गया था मैं हमेशा उसका पिछा करने लग या और एक दिन उसने मुझे से बात की और वो बहुत ही अमेजिंग थी इसके बाद स्लोली स्लोली उन दोनों में प्यार हो गया था वो इन हस्बंड से बुछता है क्या तुम खुश हो हस्बंड कहता है कि खुशी क्या होती है उसने फिश टाइंग दिखाया और हो कहता है इस टाइंग के फिश को वाउम वाटर मिलता है खाने के लिए भी सब कुछ मिल जाता है उन्हें काम करने की ज़रुद नहीं बढ़ती है इसे एक खुश ही कहता है इस फिश टाइंग के बीचे हम स्यून को भी देख सकते है ये मूवी का कहने का तरीका था कि स्यून का हस्बंड भी उसे इसी तरीके से देखता है क्यों खुश है क्योंकि उसे सब कुछ मिल रहा है वू को छोड़ने के लिए लिफ्ट में स्यून उसके साथ आए वो उसे पकड़ लेता है कहता है कल रात के लिए मैं सौरी बोलने के लिए आया हुआ था पर मैं सौरी नहीं हूँ स्यून कहती कि हम दोने नहीं कर सकते है वू को छोड़कर वो उपर आई पर वो उसे फिर से कॉल करता है कहता है कि जब तक तुम नीजे नहीं आती तुम्हें यहां से नहीं जाओंगा सुयून ने वू को इन और करने की कुशिश की बहुत जाता रात होकी उसके लिए वरीड थी तो नीचे जाकर देखाती है तो वू अब भी उसका वेट कर रहा था सुयून बुशती है कि तुम्हें सब कर क्यों रहे हो वू ने कहा तुम्हें उस घर साथ में के साथ देखना यह मुझे बहुत गलत लगा क्या तुम उसके साथ खुश हो क्या तुम उससे प्यार करती हो सुयून कहती कि वो मुझे से प्यार करता है सुयून ने वू को समझाने की कुशिश की कि हम दोने में बहुत जादा एज़ डिफरेंस है वो कहता है कि तुम में मुझे लाइक करती हो ये सब बात करने के बाद वू यहां से चला गया अगली दिन सुयून ने वू के वर्क प्लेस पर कॉल किया पर आज वो भी मार था इस वज़े से उसने चुट्टी ले ली थी सुयून वरीर होकर फिर उसके घर बर पहुच जाती है वू जब अपने नीन से जागा तो सुयून उसके पास थी वो उसे किस कर लेता है और इसके बाद दोनों इंटिमेट हो गए नेक सिन में हम देखते हैं सुयून का बेटा उसके ट्रीब से वापस आ गया था रात में जब उसका बेटा सोच आता है इसके बाद वो वू के पास आती है वू पास के गेमिंग कैफे में खेल रहा था सुयून भी उसके पास आये तो उसे भी गेम्स खेलना सिखाता है यहाँ पर कोई भी नहीं था तो दोनों यही पर इंटिमेट हो जाते है अब एक दूसरे से हमेशा मिलने लग गए थे एक दूसरे की कमपनी बहुत अच्छे से एंजॉय करते है एक दिन जब एक साथ है तो सुयून के हस्बन की कलीक इने देख लेती है उसने इन दोनों से बात की और उसे पता चल क्या था इन दोनों में चल क्या रहा है वू को आजकल लगने लग गया था इस सुयून फेसे घर वापस जाए ही न उसी के साथ हमेशा रहे आजकल सुयून जिस तरीके से बिहेव कर रही थी यह सब देख कर उसके हस्बन को उस पर शक आ जाता है उसने उसका मोबैल चेक किया तो वू का नमबर डायल किया हुआ था वो इस सब बात से बहुत परेशान हो गया था ओफिस में काम करते वक्त उसकी कलिक ने उसे लंच के लिए पूछा इनके बास ब्रेक था यह जा सकते थे पर हस्बन उसे मना कर देता है वो अपने फ्रेंड के साथ कोई भी तरीके की अलग रिलेशनशिप क्रियेट करने के लिए रेडी नहीं था वो इसके एक दू दिनों के लिए कॉनफरेंस थी तो सुयून को टाइम मिला तो वू के साथ एक अलग प्लेस पर गुमने के लिए जाते है वो अमते गुमते सुयून को जरा फीवर आ गया था तो वो उसका खैल रखता है सुयून जो भी करती है इस वज़े इससे बहुत गिल्डी लगता है वो हमेशा इसके बारे में सोचती रहती है पर वो ने कहा कि सिर्फ रिलाक्स करो सब कुछ ठीक हो जाएगा नेकसिन में सुयून ने वो की नोटबुक नोटीस की जहाँ पर कुछ डिटेल्स लिखी हुई थी सुयून उसे पुछती है कि यह सब क्या है क्या कोई एरपोर्ट से आने वाला है क्या मेरी सिस्टर है वो कहता है कि हाँ यहाँ पर एक डूडल भी बना हुआ था तो सुयून कहती है तुम मेरी सिस्टर के साथ बहुत टाइम तक फोन पर थे सुयून को बहुत बुरा लगता है और वहाँ से चली जाती है आजरा सुयून का हस्बन अपनी फ्रेंड के साथ था उसे कहता है कि आज रात में तुमारे घर पर रुख सकता हू उसकी फ्रेंड कहती है कि हमारी 20 सार की रिलिशन्शिप है आज तुमें लोनली लग रहा है इस वज़े से हम इसे तोड नहीं सकते है फ्रेंड ने उसे पूछा कि तुमारी वाइफ कैसी है हस्बन को लगता है कि उसकी फ्रेंड को उसकी वाइफ के बारे में सब कुछ पता है जो एक्च्छल में उसे पता था अब एक दो दिनों में सुयून की सिस्टर जीहून यहाँ पर पहुच चुकी थी ये सब जाकर उनके फादर से मिल कर आ दिया फादर ने वू और जीहून का हाथ एक दुसरे के हाथों में दिया कहा कि मेरी बेटी का अच्छे से ख्याल रखना रात में फिर सिलेबरेट करने के लिए सुयून और उसका हस्बन वू और जीहून यह सब रेस्टान में डिनर के लिए है सुयून का हस्बन जीहून से कहता है कि तुम्हें लगता होगा कि शादी के बाद भी रोमैंस कंटीनू रहेगा पर स्लोली स्लोली यह फेड होता जाता है जीहून कहती है कि मुझे इस तरीके से सोचना अच्छा है नहीं लगता हमेशा लाइफ में रोमैस तो होना ही चाहिए टेबल पर ही वो स्मोकिंग करने लग गया जो जीहून को अच्छा नहीं लगता क्योंकि उसने बहुत पहले यह आदत छोड़ दी थी सुयून के हस्बन को ज़रा काम था तो जल्दी से चला जाता है जीहून से कहती है कि इसके बाद हम तीनों मिलकर कुछ एंजॉय कर सकते हैं पस तो जीहून ने कहा कि घर पर मेरा बेटा अकेला है वो इस बात पर गुस्ता हो जाता है कहता है क्या अब तुम्हें अपने बेटे का ख्याल आ रहा है इसका इंडारिक मतलब यह था कि अफेर करने से पहले उसने उसके बारे में क्यों नहीं सोचा यह बहुत ही डिस्रिस्पेक्फुल हो गया तो जीहून वो पर बहुत ही जादा चिर जाती है घर आते वो वो ने जीहून से कहा कि अब मैं तुमसे शाती नहीं कर सकता जीहून इस बात को जादा सिरियसली लेती नहीं अगली दिन जब वो स्यून से मिली तो उसे एबात बता देती है कहती है शायद वो जारा डर रहा होगा यह एक्चुली नॉर्मल होता है इसके बाद वेडिन डेस लेने के लिए गए हुए थे इन्हें को अलाता है उनके फादर की हलत बहुत ज़्यादा खराब थी सारे लोग फादर से मिल लेते है बहुत रात हो गई थी पर फिर भी सुईन फादर के पास ही रूखी गुन से कहती है कि आपने मुझे एक पार खाता कि आप जिससे प्यार करते हो उसे कभी भी जाने मन देना शायद आपकी life में भी कोई था जिसे आपने जाने दिया और आप आज भी पस्तावा करते हो आपके इस final moment में आपसे प्यार करने वाला कोई भी नहीं है मुझे लाइफ में लगा था कि मुझे कभी भी प्यार ही नहीं होगा पर आज जाकर मुझे यह हुआ पर यह बहुत ही लेट हो चुका है अगर मैंने मेरे प्यार को पाने की कोशिश की तो सब कुछ बरबाद हो जाएगा वो रोने लगके कहती है जिस प्यार को आप पाना सको यह बहुत जादा हर्ट फूल होता है हॉस्पिटल में वो स्यून से मिलने के लिए आया उसे गहता है मैं तुमारे बिना रह नहीं सकता स्यून कहती कि हमें यह सब बन कर देना चाहिए पर वो मानने के लिए रेडी नहीं था वो गहता है कि अगर तुमारे पास रहने के लिए मुझे जियून से शादी भी करनी पड़ी तो यही भी करने के लिए मैं रेडी हूँ स्यून कहती कि इस सब बहुत गलत है हमने उसे अल्रेडी हर्ट किया हम और उसे हर्ट नहीं कर सकते नेकसीन में हम देखते हैं कि जियून और स्यून ने दोनों घर की पैकिंग कर रहे थे तब ही जियून ने स्यून से का कि अब हम दोनों शादी नहीं करने वाले हम दोनों अमेरिका जाएंगे और फिर आगे क्या करना है फिकर आउट करेंगे एक दिन Sun के बेटे की सकूल में मैस्ट थी उसे वहाँ पर भी वू ने कॉल किया कहता है कि हम दोनों को मिलना चाइए फिर वो डारेक्लि सकूल में ही आ जाता है वही पर उसके साथ हो इंटीमेट हो गया वो उसे कहता है कि हम दोनों के हाँ से दूर चले जाना चाहिए मुझे पता है कि तुम मना करोगी तुमारी सिस्टर, तुमारे हजबन, तुमारे बेटे को तुम नहीं छोड़ सकती सुयून इस पर हा कहती है सुयून कहती कि नहीं छोड़ सकती है वो ने का क्या तुम सचमूश में मुझे फिर से मिले बिना एप पूरी लाइफ जी सकती हो तुम बिना प्यार की बुड़ी हो जाओगी जब तुम आखरी सास लो की मेरे जैसे प्यार करने वाला तुम्हारे पास कोई भी नहीं होगा आज तक सुयून ने वूसे I love you नहीं कहा था तुम कहता है कि प्लीज मुझे I love you कहो सुयून उसे कुछ भी नहीं बोलती नेक सिन में वो जीून से मिलकर उसे प्रॉपरली ब्रेक अब कर लेता है अब वो अकेला USA जाने वाला था घर पर सुयून ने भी अपने हस्बन से कहा कि अपने तुम्हारे साथ नहीं रह सकती भास्बन बहुत जाथ अपकुत्पा गुष्जाओगा कहता है तुम अपने सिस्टर के बारे में एक बास सोचना चाहिए था सिस्टर भी घर पर पहुज गई थी और ये सब बाते सुन लेती है वो सियून पर बहुत ज़ादा गुस्सा आए कहती है आज से तुम में और मुझ में कोई भी रिलेशन्शिप नहीं है इसके बाद हम सियून को एरपोर्ट पर देखते हैं उसने वो इनको भी I love you नहीं कहा था तो इन दोनों की फिर से बात नहीं हुई थी वो इनको जो प्लेज अच्छा लगता है यानि कि ब्राजिल वही जाकर वो रहना चाती थी इसका देखिट उसने बाई कर लिया वो भी इसी एरपोर्ट पर था वो अमेरिका जाने वाला था पर लास्ट मुमेंट पर अपना माइंड वो चेंज कर लेता है उसने भी ब्राजिल की फाइट ले ली मूवी के लास्ट सेन में ये दोनों प्लेज में मिल जाते हैं और इसी तरीके से इस मूवी का एंड हो जाता है हमारे दोनों कैरेक्टर रिलेशन्शिप में थे पर कभी भी उन्होंने प्यार को महसूस नहीं किया था एक दूसरे से मिलने के बाद ये चीज उन्होंने रियलाइस की जो भी उन्होंने किया ये सब अपने सेल्फिश लव के लिए इसे के साथ आज का वीडियो हम खतम करते है अगर आपको एस प्लेंशन अचा लगा तो प्लीज इसे लाइक कर दीजेगा बहुत सारे मूवीज लेकर आते रहता हो तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे और बेल नोटिवेशन आइकों दोने मत भूलेगा हम फिर से मिलेंगे और एक नमूवी के साथ तब तक लिए थैंक्यो और आप अपने आपका खैल रखिये